आज की ये वीडियो उन लोग के लिए है जो लोग महिंद्रे 127 00 लेना चाते या फिर स्क्वार्पियो इन लेना चाते लेकिन उन लोग को ये नहीं पता कि कौन सी बेरियंड में कितने वेटिंग पीरियड चल रहा है मतलब कितने महिन तक आपको इनतेजार करना परेगा तो आज की वीडियो में मैं इसी के बारे में बात करने वाला हूँ एकुरेट तो नहीं लेकिन लगबग आपको कितना इनतेजार करने बारेगा इस बारे में बात करने वाला हूँ तो वीडियो बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग और इंफर्मेटिव होने वाला है वीडियो को इंट्रेक जरूर देखें और आप लोग चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करें तो सबसे पहले XUV7W के बारे में बात कर लेता है तो इस गारी में हमें टोटल पाज वेरेंट्स मिलता है MX, AX3, AX5, AX7 और AX7L मतलब AX7 लग्जरी तो इस गारी में पेट्रोल लेना चाते है या फिर डिजल लेना चाते है मेनुआल या फिर ऑटोमेटिक कौनसी वेरेंट में कितना वेटिंग पिरियाट चल रहा है और XROM प्राइज क्या है चलिए वो जान लेते है MX वेरेंट की जो वेटिंग पिरियाट चल रहा है अभी लगबग एक मेहने तर और इस मॉडल का इस वेरेंट का जो XROM की मतले लगबग 13,99,000 रुपया उसके बाद आते है एक्स फाइब इस वेरेंट में भी आपको आप में ओटोमेटिक लेना चाते है या फिर मेनुवाल पेट्रोल या फिर डिजल आप लेना चाते है इसके लिए आपको लगबग एक मेहने इंतजार करना परेगा वन मान्थ का वेटिंग पिरियाट चल रह अबल में इस वेरेंट का जो एक्स कुरूम की मतलत लगबग सतरा लाग उंहत्तर राजा रुपए एक्स कुरूम उसके बाद आते है एक्स सेवन मतलब सगेंट टॉप इस वेरेंट को लेने के लिए आपको लगबग एक से डिर मेहना का इंतजार करना परेगा वेटिंग लेना चाहते है या फिर डीजल मेनुवाल या फिर आटोमेटिक कोई भी अगर वेरियंट आप लेना चाहते है तो आपको एक से डिर महिने का आपको इंतेजार करना परेगा और इस वेरियंट का जो एक्सुरूम किमत है वो है लगबत 24 लग 72 रुपय तो यह तो गया महिंद जेट फोर, जेट सिक्स, जेट एट एस, जेट एट और जेट लगजरी मतलब एल तो जेट टू का जो एक्सुरूम की मतलब लगबत 3,60,000 रुपय और इस वेरियंट में आपको सिर्फ पेट्रोल में मेनुवाल और डिजल में मेनुवाल का उप्शन मिलेगा ओटोमेटिक इस मॉडल का जो एक्सुरूम की मतलब लगबत 15,24,000 रुपय इस मॉडल में आपके इस मॉडल से ही ऑटोमेटिक का मिलना शुरू हो जाता है इस मॉडल का पेट्रोल मेनुवाल में या और पेट्रोल ओटोमेटिक में दोनों में ही आपको 3 मेने का वेटिंग पिरियाट च इस मोडिल में आप diesel मेनुआल या फिर अटोमेटिक लेना चाते है तो लेक पर 3-4 महेने तक आपको वेट कारना परेगा वेटिंग परियाट चल वेट आभी 3-4 महेने का उसके बाद आता है Z8S इस model में आप petrol में manual लेना चाहते है या फिर automatic लेना चाहते है इस model के जो एक्सरूम के मतल है 16,90,000 रुप है petrol लेना चाहते है या petrol में manual लेना चाहते है या फिर automatic आपको petrol manual में 3 महिने का और petrol automatic में 2 महिने का waiting period चल रहा है इस गार में इस variant में और dijo manual में 3 महीने का और डijo automatic में 2 से 3 हफते का आपको व्यटिंग पिरियूड चल रहा है उसके बाद आता है Z8 इस model में इस variant में आपको petrol manual में 3 महीने का petrol automatic में 2 से 3 महीने का डीजल मनुवाल में 3 महने का और डीजल आटोमेटिक में 2-3 महने का वैटिंग दिरैट चल रहा है और इस मॉडल के एक्सपरूम की मत है 18,64 रुपे और जो आक्री मॉडल है, टॉप मॉडल है, वो है Z8L, इस मॉडल में आपको manual transmission में तिन मैने का, automatic में, patrol automatic में 2-3 मैने का और diesel manual में 3 मैने का और diesel automatic में 2-3 मैने का waiting period चल रहा है इस variant में और इस variant का जो Xчикиमत है वो है लगग 20,000,000,000,000,000,000 figuring तो आपको कौन सा वाला बेरियंट लेना है, कौन सा वाला ने, आपको पाता चल गया होगा, तो वीडियो यही तक है, बाकी इस वीडियो को लाइक कर देना और प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हम लोग 1000 सब्सक्राइबर्स के बहुत परीब है, तो मिलते आगले बीडियो में.